Saath Nibhana Saathiya.
Ahem जी के लिए कुछ बना रही थी।
Gopi बहू, Ahem का तो इन दिनों जन्म दिवस भी नहीं आ रहा है, तो फिर ऐसा क्या बना रही हो?
माँ जी, बस ऐसे ही। माँ जी, मैं खुद ही गोंद ले आती हूँ।
काका जी, happy anniversary.
Thank you Rashi दिख रहा।
Happy anniversary जीजा जी।
Thank you Jigna.
Parag भाई, शादी की सालगिरह मुबारक हो, खूब खुश रहो।
Thank you so much.
तुम बेओनी जोड़ी सलामत रहे और तुम खूब खुश रहो दिख रहा।
बहुत बहुत धन्यवाद Baa.
चलो, ये सब कुछ तो हो गया, अभी पाक पकवान और साज सजावट का काम शुरू कर देना चाहिए।
पर Baa, उसके लिए कैसे भी करके कोको को घर से बाहर निकालना होगा ना।
Meethi, New मार्केट चली जाओ और वहां से केसर जलेबी लेकर आ, मैं पैसे निकाल कर देती हूँ।
सॉरी Kokila, वो क्या है ना कि आ, मुझे Meethi के हाथों तुम्हारे मोटा भाई के कपड़े प्रेस करवाने हैं।
कोई बात नहीं मोटा भाभी। आ, Meethi जाओ, तुम जाकर मोटा भाभी ने जो काम सौंपा है वो पूरा कर लो।
जी नानू भाभी।
आ, क्या करूं, एक काम करती हूँ, Ahem को फोन करके पूछ लेती हूँ। Ahem या जिगर, दोनों में से जो भी New मार्केट जा सकता है वो चला जाए और Gopi बहू के लिए केसर जलेबी लेकर आए।
आ, हाँ हाँ अच्छा है। Gopi बेटा, मत परेशान हो, बस शाम तक की तो बात है, हम सब मिलजुल कर खूब अच्छे से पार्टी मनाएंगे और देखना Kokila को भी बहुत पसंद आएगा। हुँ?
मेरे सर में बहुत दर्द हो रहा है।
हे कृष्ण भगवान, अचानक कैसे?
पता नहीं कोकी, लेकिन हाँ मुझे लगता है कि थोड़ा सा सो लूंगा ना तो मुझे आराम मिलेगा। मैं सो लेता हूँ।
वो मैं डॉक्टर को फोन करूं?
नहीं नहीं ठीक है, मैं आराम करूंगा तो हो जाएगा।
तो ठीक है, आप आराम कीजिए और हाँ, घर से बाहर मत निकलिएगा।
Kokila.
जी मोटा भाभी।
क्या बात है Kokila? आ, Rashi से कुछ काम था?
दरअसल Ahem के पापा की तबीयत थोड़ी खराब है, उन्हें बहुत सर दर्द हो रहा है और वो आराम कर रहे हैं, तो मैंने सोचा कि Rashi से ही कह दूं कि वो New मार्केट चली जाए और Gopi बहू के लिए जलेबी लेकर आए।
Kokila, Rashi को मत भेजो।
क्यों?
अब Kokila, कल Rashi की बातें तुमने सुनी ना, वो वो वाकई में माँ बनने के लिए बहुत बेचैन है।
ये टेबल भी तो लग गया। <gasps> ओह my God, एक चीज तो हम भूल ही गए, केक।
केक?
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 हाँ, एनिवर्सरी के दिन केक नहीं, ऐसे कैसे चलेगा?
हाँ पर Jigna, आ तो बधी नवा जमानानी वातो छे, तो तू कैसे भूली गई? तुमने तो सूची में लिखाया ही नहीं।
हाँ Baa, मैं तो भूल गई, लेकिन Rashi डार्लिंग, तुम भी कैसे भूल सकती हो? तुम्हें तो याद रखना चाहिए था ना, मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी। ओह गॉड, खैर छोड़ो, मैं खुद जाके लेके आती हूँ।
नहीं जी, आप नहीं, मैं।
अब छोड़िए, मैं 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 चली जाऊंगी। ओहो, लेकिन मुझे तो पता भी नहीं है कि केक कहाँ मिलता है। जीजा जी चलिए ना प्लीज मेरे साथ।
हाँ चलो,
जल्दी जल्दी करिए।
अरे वेला आवजो, मतलब Kokila बहू के वापस आने से पहला।
हाँ Baa, हम ज्यादा दूर नहीं जाएंगे, घर के पास की दुकान से ही लाएंगे।